फर्स्ट हम कर लेते हैं कंसल्टेशन अपने क्लाइंट से कि मेरे क्लाइंट को कौन सा कलर चाहिए। उसके लिए उससे क्या होगा, मुझे बहुत इजी हो जाएगा कलर करना। मैंने फर्स्ट डिवाइड कर लिए हैं थ्री सेक्शन। ये hi, this is Mohsin here from B Brown Academy, Ahmedabad, Gujarat, India. तो फर्स्ट हमें क्या करना है, सेक्शन निकाल लिए। फर्स्ट मैं ब्लोंडर मिक्स कर रहा हूँ वन स्ट्रोक टू। ब्लोंडर मुझे टेक्सचर के अकॉर्डिंग यूज़ करना है कि मुझे कितना लिफ्ट करना है, उसके अकॉर्डिंग मुझे मिक्सिंग करना है ब्लोंडर और वॉल्यूम को, जिसको हम डेवलपर बोलते हैं या फिर ओरियर क्रीम बोलते हैं। तो वन स्ट्रोक टू की मिक्सिंग कर लिए। मुझे मैक्सिमम फोर लिफ्टिंग कराना है। ऑलरेडी मेरे क्लाइंट का जो बेस है वो डार्क ब्राउन कलर है। मैं स्टार्ट कर लेता हूँ। बिल्कुल फर्स्ट सेक्शन लूँगा मैं एंड ऑफ द ईयर, बिल्कुल कान के नीचे वाले सेक्शन। तो फर्स्ट मैं क्या करूँ, इसको बोलते हैं हम OMBRE WITH BALAYAGE या फ्री हैंड कलर। तो फर्स्ट पतली पतली स्ट्रिप डाल रहा हूँ मैं बालों के अंदर, free hand, free hand colour भी इसको हम बोलते हैं। पतली पतली स्ट्रिप डाल रहा हूँ पूरे, और नीचे के जो बाल हैं उन पे बालों पे मैं करूँगा ओमरे। ये मैंने फर्स्ट बालियाज डाला है, फिर ओमरे डाल रहा हूँ। मुझे मुझे खुद को डिसाइड करना है कि मेरे क्लाइंट को नीचे की साइड ओमरे जो मैं डाल रहा हूँ वो फोर इंच डालना है, सिक्स इंच डालना है या फिर एट इंच डालना है। अब जैसे ही मैंने नीचे भी फॉइल पेपर लगाए, ऊपर भी फॉइल पेपर लगाए, उसके बाद मैं क्या करूँ, सेकंड सेक्शन ले रहा हूँ मैं उसी तरीके से। सेकंड सेक्शन ये मुझे खुद को डिसाइड करना है कि मुझे वन इंच सेक्शन लेना है या टू इंच सेक्शन लेना है। पूरे बालों को उठाया मैंने, फोर इंच तक के मैंने पूरे बालों को सिक्स इंच तक के मैंने बालों को पकड़ लिया है। देन उसके बाद मैं क्या करूँगा, स्ट्रिप डालूंगा, जिसको हम बालियाज बोलते हैं। बालियाज डाल रहा हूँ मैं पहले फर्स्ट, पतली पतली स्ट्रिप पूरे बालों के अंदर। इसी तरीके से मुझे क्या करना है, टॉप तक के पूरे बालों के अंदर करना है। देखो ब्लोंडर मिक्सिंग क्या होती है, मैं अगर बात करते हैं हम ब्लोंडर मिक्सिंग और वॉल्यूम की, जितनी मैं, अगर मैं वन स्ट्रोक वन मिक्सिंग करता हूँ तो उससे क्या होगा, मेरा कलर काफ़ी लाइट हो जाएगा। बट मुझे लाइट कलर नहीं करना है, तो इसलिए मैंने मिक्सिंग करी वन स्ट्रोक टू। और ये इसमें क्या ना, वन टाइम में आप ब्लोंडर यूज़ कर सकते हो, सेकंड टाइम नहीं कर सकते। देन उसके अकॉर्डिंग आपको ऑलवेज मिक्सिंग करनी है। मैंने पतली पतली स्ट्रिप डाली है पूरे हेयर के अंदर बालियाज विद ओमरे, और होल बालों को मैं फॉइल पेपर से क्या कर रहा हूँ, सेपरेट कर रहा हूँ, सेपरेट कर रहा हूँ। सेकंड सेक्शन थर्ड सेक्शन में ले रहा हूँ, उसी तरीके से मुझे टॉप तक के अप्लाई करना है पूरे हेयर के अंदर।
जैसे ही मैंने सेक्शन थर्ड सेक्शन लिया, इसमें ना मुझे नीट सेक्शन पे ऊपर काम करना है। जितने नीट सेक्शन होंगे इतना ही आपकी जो लुक है वो आने वाला है इमेजिंग। तो जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और वीडियो को पूरी देखें एंड तक। मैं सिक्स इंच तक के मैंने बाल को पकड़ लिए नीचे के पहले ही मैं, देन उसके बाद मैं बालियाज डाल रहा हूँ पूरे हेयर के अंदर पतली पतली स्ट्रिप। गाइज अगर आपको एक प्रोफेशनली हेयर स्टाइलिस्ट बनना है तो join B Brown academy Ahmedabad. हमारी एकेडमी है, लास्ट बारह साल से हम एकेडमी चला रहे हैं अहमदाबाद के अंदर। पहले हमारी एकेडमी का नाम जावेद हबीब था, बट अभी हमने खुद की चेन स्टार्ट कर दी है बी ब्राउन के नाम से। हम जो भी आपको डिप्लोमा देंगे वो इंटरनेशनल वैलिड रहेगा और हंड्रेड परसेंट आपको हम देंगे प्लेसमेंट। जो हमारी टेक्निक है वो हम आपको सिखाएंगे, एक प्रोफेशनली टेक्निक सिखाएंगे, सिस्टम सिखाएंगे आपको। जैसे ही मैंने एंड्स पे अच्छे से पूरे मुझे अप्लाई करना है ब्लोंडर को, उससे क्या होगा, एक परसेंट भी मेरे बालों के अंदर रहना नहीं चाहिए। और जो लेंथ है मुझे खुद को डिसाइड करना है कि सिक्स इंच है कि नहीं है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कहीं पे आप फोर इंच ले रहे हो, कहीं पे सिक्स इंच ले रहे हो। मैं एक और सेक्शन ले रहा हूँ, उसी तरीके से मैं मैक्सिमम वन इंच टू इंच तक के ही सेक्शन ले रहा हूँ। उसके बाद मैं डाल रहा हूँ बालियाज, बालियाज के बाद मैं नीचे कर रहा हूँ ओमरे। इससे क्या होगा, मेरे जो लिफ्टिंग है वो हो जाएगी मेरे हेयर के अंदर। देन मुझे क्या करना है, पोस्ट कलर डालना है बालों के अंदर। तो जैसे ही मैंने दोबारा से टिल डाउन किया और एट इंच तक के मैंने बालों को पकड़ा है, बालियाज डाल रहा हूँ मैं पतली पतली स्ट्रिप। और देखो ऐसा कभी भी आप ये मत सोचना कि वन टाइम में ही आपको पूरा ब्लोंडर मिक्स कर देना है। आपको ब्लोंडर जो है सेक्शन बाय सेक्शन पीछे के लिए हम वन टाइम यूज़ करेंगे, मिक्स करेंगे। से अगर मुझे साइड में करना है तो मुझे दूसरी बार मिक्स करना है और दूसरी साइड करना है तो मुझे फिर दोबारा से मिक्सिंग करना है। इससे क्या होगा कि आपका जो लिफ्टिंग है वो प्रॉपर होगा। कोई भी ब्लोंडर या वॉल्यूम अगर आप मिक्स कर देते हो तो वो फोर्टी फाइव मिनट तक के ही काम करता है, उसके बाद वो स्टॉप हो जाता है। आपसे बहुत सी बार ऐसा होगा कि आपने पूरे बालों के लिए ब्लोंडर मिक्स कर दिया है और ब्लोंडर नीचे के बालों में आपके लाइट कलर हो गया है और ऊपर के बालों में डार्क कलर हो गया है। रीज़न ये है कि आपका जो ब्लोंडर है, जो प्रोसेस है वो उसका कम हो गया है प्रोसेस। तो हमें जब जैसे ही हम सेक्शन बाय सेक्शन हाईलाइटिंग कर रहे हैं, ऐसे ही हमें सेक्शन के लिए मुझे क्या करना है, ब्लोंडर को मिक्स करना है। तो उससे क्या होगा, आपका बैक साइड का भी लिफ्टिंग प्रॉपर होगा, राइट साइड का भी लिफ्टिंग प्रॉपर होगा और लेफ्ट साइड का भी लिफ्टिंग प्रॉपर होगा। तो आपको टेक्निक को फॉलो करना है और सिस्टम को फॉलो करना है। जैसे ही मैंने टॉप एरिया छोड़ दिया है लास्ट सेक्शन मैंने, और ये सेक्शन में लूँगा दोबारा से कॉम करूँगा मैं अच्छे से पूरे हेयर के अंदर, क्योंकि मुझे सेक्शनिंग के ऊपर ही काम करना है। पूरे बालों के अंदर मैंने कॉम किया है अच्छे से, जो वेव है वो भी निकल जाएगा। मुझे अच्छे से इसको होल्ड करना है।
और मुझे नीचे के बालों को देखना कि मेरा सिक्स इंच तक के बाल है कि नहीं है। सिक्स इंच तक के मेरा हेयर है तो मैं क्या करूँगा, दोबारा से होल्ड किया सिक्स इंच तक के पकड़ा पूरे हेयर को एंड पतली पतली दोबारा से मैं डाल रहा हूँ बालों के अंदर बालियाज। और कभी भी रूट्स पे नहीं लगाएंगे, मुझे रूट से कम से भी दो इंच छोड़ के लगाना है। उसके अलावा आप तीन इंच छोड़ सकते हो, फोर इंच छोड़ सकते हो, फाइव इंच छोड़ सकते हो, वो आपको डिसाइड करना है क्लाइंट के अकॉर्डिंग, बट मिनिमम टू इंच तो आपको छोड़ना ही है। इससे क्या होगा, आपके रूट्स पे कलर नहीं आएगा। जैसे ही मैंने बालियाज डाल दिया, उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, दोबारा से मेरा काफ़ी बालियाज दोबारा से अच्छे से मुझे ब्लोंडर को यूज़ करना है, उसी के ऊपर अच्छे से बड़ी बड़ी मैं स्ट्रिप डाल रहा हूँ। पूरे बालों के अंदर ऐसे ही मुझे स्ट्रिप डालनी है। और नीचे के बालों में मैं ओमरे कर रहा हूँ। अभी बालियाज मैंने डाल चुका हूँ, उसके बाद मुझे क्या कर रहा हूँ, मैं ओमरे डाल रहा हूँ बालों के अंदर। जैसे ही मैंने पूरे बालों के अंदर ब्लोंडर ऐसे यूज़ किया है फ्री हैंड की तरह, फ्री हैंड की तरह हम इसको फ्री हैंड भी कलर बोलते हैं, और मैंने छोड़ दिया। लास्ट मुझे क्या करना है, अभी दोबारा से सेपरेट करना है फॉइल पेपर के साथ, जिससे कि मेरे जो दूसरे बाल हैं उस पर कलर ना लगे। मैं सेकंड टाइम बाल ब्लोंडर को मिक्स कर रहा हूँ, वॉल्यूम को मिक्स कर रहा हूँ, जो मैंने लास्ट आपको बता चुका हूँ कि मुझे पीछे के लिए इतना ही ब्लोंडर यूज़ करना है और साइड के लिए फिर दोबारा मिक्स करना है और अदर साइड के लिए भी मुझे दोबारा से ब्लोंडर को मिक्स करना है। उससे क्या होगा ना कि आपका जो कलर है वो प्रॉपर होगा, पीछे भी, साइड में भी और अदर साइड भी। अगर वन टाइम अगर आप ब्लोंडर यूज़ करते हो, मिक्स करते हो, तो उससे आपका कलर लाइट और डार्क दिखेगा, लाइट और डार्क कलर आएगा, क्योंकि उसका जो, जो प्रोसेस होता है वो 45 मिनट ही काम करता है। देखिए कितनी नीड में स्ट्रिप डाल रहा हूँ हेयर के अंदर, आपको बैक साइड से नहीं दिख रहा था बट साइड से आपको प्रॉपर स्ट्रिप दिख रहा है गिरते हुए। ऐसे ही मुझे क्या करना है, मैंने फोर स्ट्रिप डाली है और नीचे के बालों को क्या मैंने ओमरे छः इंच तक के मैं बालों को ओमरे कर रहा हूँ, सिक्स इंच। अगर आपको डिसाइड करना है एट इंच लेना है, टेन इंच लेना है, ट्वेल्व इंच लेना है, वो आपको खुद को डिसाइड करना है। और मैंने नीचे से और ऊपर से बालों को सेपरेट कर दिया है। सेकंड सेक्शन ले रहा हूँ मैं उसी तरीके से, मुझे सेक्शन टू इंच ले रहा हूँ मैं साइड से टू इंच, बट मेरा सेक्शन बिल्कुल नीट होने चाहिए। जितने नीट सेक्शन होंगे इतना ही जो आपकी जो सर्विस है वो होगी प्रॉपर। तो अगर आपको प्रॉपर सर्विस करनी है तो आपको सेक्शन प्रॉपर लेना पड़ेगा और जो मैंने होल्ड कर रहा हूँ वो भी प्रॉपर आपको करना पड़ेगा। मैंने फर्स्ट सेकंड थर्ड सेकंड डाली है, उसी तरीके से थर्ड डाली है।
फोर डाली है एंड फिफ्थ। ये मुझे खुद को डिसाइड करना है कितनी मुझे बालियाज डालना है बालों के अंदर, और ओमरे तो मुझे सेम ऐसे ही करना है। अगर आपको कभी भी ओमरे कलर करना है तो मुझे सिर्फ नीचे नीचे बालों में ओमरे करना है तो मैं ऐसे ओमरे कलर कर सकता हूँ, बट इसके लिए पहले मुझे थोड़ा सा आपको इसके अंदर बैक कॉमिंग करना पड़ेगा। जितने भी शॉर्ट हेयर है वो ऊपर चले जाएंगे, तो नीचे के छः इंच या एट इंच बालों पे मैं ब्लोंडर अप्लाई कर दूंगा। और जैसे ही मैंने आपको बोला है कि ब्लोंडर आपको खुद को डिसाइड करना है कि कितनी मिक्सिंग करनी है और कितनी लिफ्टिंग करनी है, उसके अकॉर्डिंग ही ऑलवेज मैं ब्लोंडर को और वॉल्यूम को यूज़ करूँगा। अब यहाँ पे मैंने थर्टी वॉल्यूम लिया है, अगर आपको और ज़्यादा लिफ्टिंग करनी है तो आप फोर्टी वॉल्यूम ले सकते हैं, अगर और डार्क वॉल्यूम लिफ्टिंग करनी है तो आप ट्वेंटी वॉल्यूम ले सकते हैं। तो ये मुझे खुद को डिसाइड करना है। तो वन टाइम अगर मेरा ब्लोंडर लग गया तो सेकंड टाइम मैं उस पर यूज़ नहीं कर सकता। तो इसके अकॉर्डिंग ऑलवेज आपको ब्लोंडर यूज़ करना है और वॉल्यूम यूज़ करना है। डिसाइड फर्स्ट आपको करना है कि आपको कितनी लिफ्टिंग करना है, और आपको जो आप जो बालियाज डालो वो बिल्कुल एकदम नीट गिरनी चाहिए आपके हेयर के अंदर। और नीचे ओमरे पे मैं अच्छे से ब्लोंडर लगाऊंगा, पूरी फिंगर से भी मैं ग्रिप वो मर्सीफाई कर रहा हूँ फिंगर से भी, थंब से अपने, जिससे कि अब मैं right side same to same मैं ऐसे ही करूँगा। यहाँ के जो बाल हैं फ्रंट के बहुत शॉर्ट शॉर्ट हेयर हैं, बट मुझे उस पर भी अच्छे से प्रॉपर करना है सेक्शन के साथ। और मैंने सेक्शनिंग होल्ड कर दिया, फर्स्ट सेक्शन लिया मैंने, नेक को किया अपोजिट साइड, एंड इतनी ही मुझे एट इंच मैंने सिक्स इंच लेके मैंने उसको होल्ड कर लिया है। और अभी मैं डाल रहा हूँ बालों के अंदर बालियाज, ब्लोंडर डाल रहा हूँ मैं हेयर के अंदर। ये मैं अप्लाई होने के बाद मैं पूरे हेयर को छोड़ दूँगा फोर्टी मिनट्स के लिए, क्योंकि फोर्टी मिनट तक के ही ये काम करेगा, देन उसके बाद ये स्टॉप हो जाएगा, मेरा जो ब्लोंडर है वो स्टॉप हो जाएगा। और फॉइल पेपर मैं नीचे लगा रहा हूँ जिससे कि मेरे ईयर पे ना लगे, मेरे हेयर पे जो शॉर्ट हेयर है उस पे ना लगे। और ऊपर भी मैं इसको लॉक कर रहा हूँ कि जो कि मेरे जो हेयर हैं ऊपर के आने वाले हैं वो उस पर टच ना होए। तो सेकंड सेक्शन उसी तरीके से मैंने लिया है और ऊपर के बालों को मैंने किया सेपरेट। नीट सेक्शन लूँगा मैं, बिल्कुल नीट, क्योंकि जितनी जो जितना नीट सेक्शन होगा इतना ही आपकी जो हाईलाइटिंग है वो आएगा लुक क्लास। तो जैसे ही मैंने कोम किया है और मैंने सिक्स इंच तक के बालों को पकड़ा है, उसके उससे क्या हुआ, जो मेरे शॉर्ट हेयर हैं वो है छोटे छोटे बाल हैं जो ये, इन पे भी मैं प्रॉपर लेके आऊँगा, स्ट्रिप डालूंगा प्रॉपर। सेकंड सेक्शन मैंने उसी तरीके से डाला है। आपको जो ब्रश है उसको प्रॉपर होल्ड करना है एंड देन यूज़ करना है। वन टाइम में भी आप अच्छे से इसको यूज़ कर सकते हैं, टू टाइम में भी यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही मैंने बालियाज गिर गया, मैं नीचे के बालों पे ओमरे कर रहा हूँ। जितना सेक्शन मैंने उधर लिया इतने ही सेक्शन में इधर की साइड भी लूँगा। इसको भी सेपरेट कर दिया मैंने।
एक और सेक्शन लेंगे, थर्ड सेक्शन। जो मैंने पीछे के जो बाल थे वो भी सेपरेट कर देनी है हेयर के अंदर, और मैं पीछे तक के एक सेक्शन ले रहा हूँ और जो टॉप एरिया उसको मैं कर लूँगा सेपरेट, टॉप एरिया को सेपरेट कर लूँगा सेक्शन लेकर। दोबारा से थर्ड सेक्शन, जितने सेक्शन मैंने इधर लिए उतनी सेक्शन मैंने उधर भी लिए हैं। और तीन सेक्शन मैंने यहाँ पे लिए तो तीन सेक्शन ही वहाँ पे लिए। अब जैसे ही मैं कॉम करके लेके आ रहा हूँ तो उससे क्या हो रहा है, मेरे जो शॉर्ट हेयर हैं वो गिर गए हैं। तो अब क्या करता हूँ मैं, उसी को पहले उसी को बालियाज डाल देते हैं उन्हीं के अंदर, क्योंकि मुझे बालियाज यहाँ भी चाहिए, साइड में भी चाहिए, उधर साइड भी चाहिए, दोनों साइड चाहिए। उधर के बाल लॉन्ग थे तो इसलिए मैंने उसमें डाल दिया है। यहाँ के बालों में मैं दोबारा से बालियाज डाल रहा हूँ, पतली पतली स्ट्रिप। और नीचे के बाल हमेशा ऑलवेज देख ले कि अगर मैं पूरे बालों में बालियाज डाल रहा हूँ तो दो इंच बाल छोड़ रहा हूँ, इधर भी राइट साइड भी, लेफ़्ट साइड भी एंड बैक साइड भी। तो जैसे ही मैं बालियाज डाल रहा हूँ ऐसे ही दोनों साइड मैंने बालियाज डालना शुरू किया है। ओमरे डाल रहा हूँ अभी बालों के अंदर। अहमदाबाद के अंदर हमारी एकेडमी है और हमारी एकेडमी बहुत अच्छी चल रही है। किसी को भी ज्वाइन करना हो, अभी हमारा एक नया बैच स्टार्ट हुआ है मंडे से, तो अगर वो कोई भी इंटरेस्टेड है तो वो ज्वाइन कर सकता है B Brown academy. मैं दोबारा से ब्लोंडर को वॉल्यूम को मिक्स कर रहा हूँ। ये थर्ड टाइम मैं ब्लोंडर को वॉल्यूम को मिक्स कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने आपको जो बोला था ना, अगर मैं वन टाइम ब्लोंडर मिक्स करता हूँ तो उससे क्या होगा, प्रोसेस आप डार्क और लाइट हो जाएगा आपको प्रोसेस। अभी मैं टॉप एरिया कर रहा हूँ। फर्स्ट सेक्शन मैंने ले लिया बैक साइड से और और बालों को कर दिया सेपरेट। सेक्शन बिल्कुल मेरा नीट होना चाहिए। मैं हर जगह पे एट इंच तक, सिक्स इंच तक के बालों को छोड़ रहा हूँ। यहाँ पे भी मैंने सिक्स इंच पे होल्ड किया और दोबारा से बालों के अंदर डाल रहा हूँ बालियाज, बिल्कुल पतली पतली स्ट्रिप डाल रहा हूँ बालियाज की। ये आपको खुद को डिसाइड करना है कि कितनी थिक डालनी है और कितनी थिन डालनी है आपको। अब जैसे ही मैंने बालों के अंदर बालियाज डाल दिया है, मैंने थोड़ी स्टिप को मोटी कर दी है क्योंकि काफ़ी पतली स्टिप हो गई थी मेरी। तो नीचे के बालों में मुझे पूरे बालों के अंदर ब्लोंडर अप्लाई कर देना है ombre के लिए और उसको छोड़ दिया है। दोबारा से मैं फॉइल पेपर यूज़ करूँगा और बालों को सेपरेट कर दूँगा। सेकंड सेक्शन ले रहा हूँ मैं उसी तरीके से, सेकंड सेक्शन मैंने लिया है उसी तरीके से और बालों को सेपरेट कर दिया मैंने। दोबारा से सिक्स इंच तक के मैंने बालों को होल्ड किया है, सिक्स इंच तक के बालों को होल्ड किया है और दोबारा से मैं डाल रहा हूँ बालों के अंदर बालियाज। अब बालियाज पतली पतली स्टेप करके डाल रहे हैं। कितनी क्लास मेरी एकदम स्ट्रेट एकदम आ रही है मेरी बालियाज, साइड का साइड में, बीच के बीच में अच्छे से बालियाज डालेंगे पूरे हेयर के अंदर।
उसके बाद मुझे ओमरे डालने हैं नीचे नीचे बालों के अंदर, सिक्स इंच तक के ही बालों के अंदर मैं साइड से, बैक साइड से, फ्रंट से, अब हर जगह पे मैं सिक्स इंच ही ले रहा हूँ पूरे हेयर को और उसको मैंने छोड़ दिया है। लास्ट सेक्शन है मेरा टॉप का। उसी तरीके से मैंने लास्ट सेक्शन, एक और सेक्शन लेता हूँ मैं, लास्ट नहीं है, एक और सेक्शन ले लेता हूँ उसी तरीके से। और बालों को मैं क्या करूँगा, सिक्स इंच तक के पकड़ूंगा पूरे हेयर को और बालियाज डालूंगा पूरे हेयर के अंदर। गाइज़ जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सपोर्ट करें प्लीज़। आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ सपोर्ट करें। और आपका प्यार की ज़रूरत, प्यार मुझे प्यार और सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने, अपने ग्रुप के साथ। और जिसको अच्छा एक स्टाइलिश, प्रोफेशनल स्टाइलिश बनना है तो वो ज्वाइन करे B Brown academy Ahmedabad के अंदर। हमारी बहुत अच्छे से एकेडमी चल रही है और बाहर वालों के लिए हमारे यहाँ पे पीजी भी अवेलेबल है, तो हम आपको पीजी भी प्रोवाइड कराएंगे। देखिए लास्ट सेक्शन में ले लेता हूँ उसी तरीके से, आगे के बिल्कुल बालों को मैं छोड़ दूँगा। लास्ट सेक्शन मैंने ले लिया है, उन बालों को मैंने सेपरेट कर दिया है और पूरे बालों को कोम के हमने अच्छे से रूट से मैंने पकड़ा है अभी फोर इंच लास्ट सेक्शन में, क्योंकि आगे के बालों काफ़ी शॉर्ट हेयर है तो मैं सिक्स इंच लूँगा तो मेरे बाल काफ़ी आगे के बालों में कलर ज़्यादा दिखेगा। तो इसी तरीके से मैं बालियाज डाल रहा हूँ, जिसे मैंने आगे डाला है पीछे डाला है बालियाज। मैंने बालियाज डाल दिया है पूरे हेयर के अंदर। और नीचे के बालों पे मैं क्या करूँगा, ओमरे। जहाँ पे मेरा जो बालियाज स्टॉप होता है वहाँ से ही मुझे डालना है बालों के अंदर ओमरे। इसी को बोलते हैं OMBRE WITH BALAYAGE। तो दोनों चीज़ हम एक साथ में कर रहे हैं। आपको सिर्फ ओनली बालियाज करना है तो आप बालियाज कर सकते हैं, और आपको ओमरे करना है तो ओमरे भी कर सकते हैं। जो हम बालियाज, जिसको हम बालियाज बोल रहे हैं, हमको फ्री हैंड कलर भी बोलते हैं। लास्ट में मुझे क्या करना है, मेरे क्लाइंट को आगे के सिर्फ बालों के अंदर से मुझे छोटा सा एक आगे की जो उसके फ्रंट का जो ये सेक्शन है इसको लूँगा मैं, इस सेक्शन को लूँगा पतला सा एकदम। यहाँ पे मैंने एक सेक्शन ले लिया है और इसको मुझे कलर करना है सिर्फ, जिससे कि मेरा जो आगे का जो लुक है वो दिखे ग्लास। तो दोबारा से मैं क्या करूँगा, उसी तरीके से मुझे पूरे बालों पे ही कलर लगा देना है। इसमें ना तो मैं ओमरे डाल रहा हूँ ना बालियाज डाल रहा हूँ, पूरे बालों के अंदर कलर डाल रहा हूँ इसके अंदर। अब मुझे इसको छोड़ देना फोर्टी फाइव मिनट के लिए। अभी मेरा प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, मेरा जो लिफ्टिंग है वो स्टॉप हो जाएगा, सेवन टू एट तक के लिफ्ट हो जाएगा मेरे बाल। देन उसके बाद मुझे करना है बालों के रिंस पानी से।
अब लिफ्टिंग हो लिफ्टिंग के लिए मैं छोड़ दूंगा इसको 45 मिनट के लिए। पूरे बालों को सेपरेट कर दिया, क्लिप लगा दिया है। और जैसे ही मेरी लिफ्टिंग कंप्लीट हो गई है, मेरा सेवन टू एट तक के मेरा पूरा हेयर कलर लिफ्ट हो चुका है। अभी मुझे क्या करना है, क्लाइंट को बोलना है चलो आप शैम्पू स्टेशन पे लेके जाएंगे। पूरे बालों के अंदर बैक साइड पे हम टॉवल यूज़ करेंगे, जिससे कि पानी जो है ब्लोंडर वो नीचे ना आए। और पूरे बा-, पूरे बालों को हम पीछे ले आएंगे। और शैम्पू चेयर पे स्टेशन पे हमें क्या करना है, फर्स्ट हम पानी चला देंगे पूरे हेयर पे, या फिर पहले हम फॉइल पेपर निकाल लेंगे पूरे हेयर के अंदर से। फॉइल पेपर हमने निकाल दिया और मेरा प्रोसेस ऑलरेडी हो चुका है। इसको हम बोलते हैं प्री लाइटिंग, या बोलते हैं हम लिफ्टिंग या लाइटनिंग। जो मेरा डार्क कलर था उसको हमने लाइट कर दिया है। अब जैसे ही मेरा ये, अ, पूरे बालों के अंदर मैंने फॉइल पेपर निकाल दिया, मुझे अच्छे से पानी से रिंस करना है। जितना भी जो ब्लॉन्डर है मेरे बालों के अंदर वो निकल जाना चाहिए। अच्छे से पूरे पानी चलाया पूरे हेयर के अंदर और पूरे बालों के अंदर से मैं ब्लॉन्डर को निकाल रहा हूँ। अब मेरा ब्लॉन्डर निकल गया है, तो मैं seven stroke double seven stroke double four colour use कर रहा हूँ। इसकी मिक्सिंग लेगी वन स्ट्रोक टू। मेरे क्लाइंट का ना मूड चेंज हो गया था, उसको थोड़ा शेड चाहिए गोल्डन भी। तो हम क्या, हमने क्या किया, पहले ही गोल्ड कलर की, अ, ट्वेंटी परसेंट हमने गोल्ड कलर ले लिया है और जो हमारा डबल सेवन डबल फोर है उसी को मिक्स करके और ट्वेंटी वॉल्यूम के साथ हमने उसको मिक्स कर लिया है वन स्ट्रोक टू। देन इसको बोलते हैं हम पोस्ट कलर। अभी मुझे क्या करना है, पूरे बालों के अंदर स्टेप बाय स्टेप पूरे बालों के अंदर कलर अप्लाई करना है अच्छे से। क्लाइंट की, अ, क्लाइंट के मेरे बालों के अंदर पानी नहीं होनी चाहिए। तो फर्स्ट सेक्शन मैंने लिया है और मुझे कलर अप्लाई करना है अच्छे से पूरे हेयर पे, पूरे बालों में मुझे कलर लगाना है। और आप, अ, कभी भी जो मेरा जो, अ, जो नेचुरल कलर है, जिस पे मैंने कलर से मेरे जो प्री लाइटिंग जिन बालों पे मैंने किया है, उन्हीं बाल-, बालों पे मेरे प्री लाइटिंग जिस पर मैंने किया उसी पे कलर आने वाला है। जो मेरे दूसरे जो बाल हैं उस पर कलर एक परसेंट भी नहीं आएगा। तो मैं इसको बोलता हूँ पोस्ट कलर। और आपको प्री लाइटिंग के बाद ना पोस्ट कलर डालना बहुत ज़रूरी है। उससे क्या हो जाता है कि एक तो आपका पीएच लेवल मेंटेन हो जाएगा, प्लस आपके जो बालों के अंदर एक कोट चढ़ जाएगी, जिसको हम कलर के कोट बोलते हैं। कोट आ जाएगी आपके हेयर के अंदर, आपका हेयर रफ नहीं दिखेगा, डैमेज नहीं दिखेगा, स्मूथ दिखेगा आपका बाल, और जो कलर है वो कलर आपका एक टोन हो जाएगा। आप चाहे ब्लॉन्ड कलर डालो, रेड कलर डालो, प्रोसेस के बाद आपको कोई भी कलर आप डाल सकते हो उसके अंदर। इसको हम पोस्ट कलर बोलते हैं। सेक्शन बाय सेक्शन में पूरे बालों के अंदर पोस्ट कलर डाल रहा हूँ अच्छे से। रूट से भी मैं रूट्स पे भी अप्लाई कर रहा हूँ, एंड्स पे भी अप्लाई कर रहा हूँ, अच्छे से बीच में भी अप्लाई कर रहा हूँ। पूरे बालों के अंदर मैं कलर लगा रहा हूँ पोस्ट कलर। मेरे कलर प्रॉपर दिखेगा एक शेड में, ऐसा नहीं कि मेरा कलर डार्क और लाइट दिखेगा। उन एक हंड्रेड परसेंट मेरे बालों के अंदर एक शेड दिखने वाली है पूरे कलर की। तो आपको पोस्ट कलर अच्छे से पूरे बालों में लगाना है।
लास्ट सेक्शन है मेरा रूट से एंड से अच्छे से मैं पूरे बालों पे कलर अप्लाई कर रहा हूँ। अच्छे से पूरे हेयर पे अप्लाई कर दें कलर को, बहुत अच्छे से कलर अप्लाई करें। जितने कलर आप अप्लाई करोगे इतने ही आपके हेयर के अंदर कलर प्रॉपर दिखने वाला है। अब जैसे ही मेरा पूरा कलर यूज़ हो गया है तो मुझे क्या करना है, जितना भी मेरा जो कलर बचा है मुझे अच्छे से पूरे हेयर पे डाल देना है, अच्छे से हेयर पे डाल देना है और पूरा अच्छे से फिंगर से मुझे पूरे हेयर पे इसको मर्सीफाई कर देना है। कलर को रूट्स पे लेके एंड तक के पूरे हेयर पे अच्छे से अप्लाई कर देना है। देन मुझे इसको छोड़ देना है बीस मिनट के बाद से, मिनिमम fifteen minute to twenty minute आपको इसको छोड़ देना है। अब छोड़ने के बाद आपका जो कलर है वो प्रॉपर आ जाएगा पूरे हेयर के अंदर। सेपरेट कर दिया मैंने पूरे हेयर को और छोड़ दिया ट्वेंटी मिनट्स के लिए। अब ट्वेंटी मिनट्स के बाद मुझे क्या करना है, पूरे हेयर को पानी से रिंस करना है अच्छे से। पूरा कलर जो मैंने पोस्ट कलर डाला है उसको अच्छे से निकाल देंगे। एक परसेंट भी मेरे बालों के अंदर कलर नहीं रहना चाहिए। जैसे ही मैंने वॉश किया था ब्लोंडर को, उसके बाद मैंने कलर अप्लाई किया था, उसको बीस मिनट रखा था, देन उसके बाद मैंने पानी से रिंस कर दिया कलर को। और जितना भी कलर है वो सारा निकल जाए। देखिए हमें क्या करना है, उसके बाद शैम्पू करना है, कलर प्रोटेक्ट शैम्पू करना है, कलर प्रोटेक्ट मास्क यूज़ करना है। कोई भी शैम्पू, नॉर्मल शैम्पू हम बालों के अंदर नहीं यूज़ करेंगे, उससे क्या होगा, आपका जो हेयर का जो कलर है वो डार्क हो जाएगा। देन आपको जो भी लुक देना है, ब्लास्ट ड्राई करेंगे पूरे हेयर के अंदर अच्छे से। देखिए कितने अमेजिंग मेरा कलर आया है बालों के अंदर, जिसको हम बोलते हैं OMBRE WITH BALAYAGE या फिर फ्री हैंड कलर। बहुत अच्छे से हंड्रेड परसेंट हम ड्राई कर देंगे। ओ एक्सीलेंट वर्क, एक्सीलेंट कलर। आपको बहुत अच्छे से पूरे बालों के अंदर ड्राई करना। देखिए कितना क्लास मेरा लुक आ गया है हेयर के अंदर। जैसे ही मैं ब्लास्ट ड्राई कर रहा हूँ वैसे ही मेरे बालों के अंदर कलर दिख रहा है, अमेजिंग। मुझे हंड्रेड परसेंट बालों को ड्राई करना है। जो भी क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है, आपको जो भी करना है, उसके बाद हम ड्राई कर सकते हैं, आउट कर्ल्स कर सकते हैं, स्पायरल कर सकते हैं, टोंग कर सकते हैं। मैं करके देने वाला हूँ टोंग। टोंग करूँगा जिससे कि मेरे बालों के अंदर दिखेगा बैंड। ये मेरा आफ्टर वॉश ऐसा मेरा लुक दिखने वाला है हेयर के अंदर। अभी मैं क्या करूँ, बड़े बड़े सेक्शन लेके मैं डाल रहा हूँ बालों के अंदर टोंग, जिससे कि मेरा जो लुक है और क्लास दिखने वाला है। मैं टोंग कर रहा हूँ बालों के अंदर। टोंग भी आपको अपने अकॉर्डिंग यूज़ करनी है कि इसकी डिग्री कितनी रहेगी आपके अकॉर्डिंग। 200 पे यूज़ करनी है, 220 पे करनी है, 210 पे करनी है, यू डिसाइड. देन उसके बाद मुझे क्या करना है, मैं टोंग को खोल रहा हूँ अच्छे से और लो बड़े बड़े दो ही सेक्शन में मैंने पूरा कंप्लीट कर दिया। देखिए पूरे मेरे बालों के अंदर टोंग आ गया है। सेकंड सेक्शन ले रहा हूँ मैं उसी तरीके से। See result, excellent work, excellent result, amazing.
प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसे लगी और कलर आपको कैसा लगा, और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मिलते हैं आपको अगली वीडियो में कुछ एक अच्छी वीडियो के साथ। गाइस सपोर्ट करो प्लीज़, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मुझे। मैं हूं आपका दोस्त मोहसिन, अहमदाबाद से। बहुत क्लास कलर दिख रहा है, मेरे क्लाइंट को बहुत पसंद आया, मेरा क्लाइंट को मेरा कलर एक्सीलेंट, बहुत अच्छा कलर है। आप भी कर सकते हो बहुत इजी टेक्निक के साथ, before and after. Bye guys.